दोस्तो मेर नाम पुनीते और आप देख रहे हैं वेपेश रेकर चैनल दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और लाइक भी कर दीजे चले दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो मैं आज आपको ये सिखाऊंगा क कैसे आप अपने मोबाइल के डिस्प्ले को कांड्रो कर सके चले जोस्तर वुडियो शुरू करते हैं पहले हमें सिटिंग्स को जाना पड़ता है सिटिंग्स में आप आपको दिखेगा पहले फॉर्थ अमबर पर दिखेगा डिस्प्ले करेगा आपको उसको दबाना है और आपको डिस्प्ले आसानी से नहीं मिले तो आप यहाँ सर्च भी कर सकते हैं देखे D IS Display दोस्तों देखे यहाँ भी आ गया आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों मैंने night mode on किया है क्योंकि night mode आखों को शुरक्सित रखता है अभी मैं नाइट मोड आफ करता हूँ दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि Use a darker theme to keep your eyes comfortable at night इन्होंने लिखा है कि नाइट मोड आउन करने से हमेरे आख को कुछ रुखसान नहीं होता और आख शुरक्सित रहता है इसलिए मैं इसको वापस on करता हूँ दोस्तों आउट डूर मोड का मतलब आप कहीं बाहर होतो बाहर धूप में होतो आप कुछ बाहर काम कर रहे हो तो आप आउट डूर मोड on कर सकते हैं क्योंकि धूप के ओज़से स्क्रीन में कुछ नजर नहीं आता इसलिए आउट डूर मोड कहेते हैं अभी मैं इसको on करूँगा देखे अभी मैं इसको on करूँगा दोस्तों अभी मैं Night Mode को वापस on करूँगा क्योंकि आको को शुरक्शित रखना है इसलिए दोस्तों आप अपने Mobile के Brightness को यहाँ से Control कर सकते हैं दोस्तों आप यह देख सकते हैं कि using high brightness for long periods increase battery concentration इसलिए आपको brightness को normal में रखना चाहिए क्योंकि high level में रखे तो battery जल्ली कतम हो जाता है इसलिए मैं इसको normal में रखूंगा आपको इतने में रखना चाहिए दोस्तों यह था आज को वीडियो दोस्तों मैं और एक पर धाव रहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिएगा और घंडे का आइकन को भी दबाना के लिए मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजेगा बाई